नमस्कार बहुत स्वागत है आपका दुर्गा नौमी है मा सिद्धी दातरी की पूजा इस दिन की जाएगी और नवा सुरू माता सिद्धी दातरी है मा दुर्गा की ये तो आपको पता ही है दोस्तो हम बात करेंगे आज के दिन आप क्या वैसा उपाय करें कि जीवन की तमा काम परिसानियां खत्म हो जाए और खुसियां आने लगे तो चलिए हम शुरुआत करते हैं आप कैसे पूजा करेंगे मा की कौन है मा सिध्धिदात्री और इनकी पूजा से किस तरह के फल आपको प्राफ्थ होते हैं देखिए नौमी तिथी के दिन समस्त मनो कामनाओं की कमल के पुस्प अरपित करने का बिधान है वैसे हम आगे वीडियो में बताएंगे आप वीडियो के अंतक बने रहें दोस्तों महत वीतना क्यों है नौमी के दिन का देवी के संपुर्ण सवरूप हैं देवी सिध्धिदात्री और केबल इस दिन अगर आप माता की उपासन कफल आपको बहुत आसानी से मिल जाता है और ये पूजा नौमी तिथी पर की जाती है इसको महा नौमी भी कहते हैं महा नौमी पर सक्ती की पूजा भी की जाती है जिसको करने से जीवन में की जो समस्त आपकी समस्याएं हैं वो भी दूर होती है और आपको विजय की प्रा चैनिंग एरिया में सजाते हैं बच्चों के पॉकेट पर्स में देते हैं या फिर अपने बेडरूम में ही रखते हैं तो यकीन माने आधी समस्या तो यूहीं दूर हो जाएगी क्योंकि इससे आपकी बुद्धी और विद्या दोनों की प्राप्ति होती है दोनों ही सही डिस सिद्धियों को देने वाली हैं यह कमल के पुष्प पर विराजमान हैं और इनके हाथों में पद्म संख चक्र और गदा यक्ष किंणर गंधर्व नाग देवी देपता और मनुस से भी इनकी ही किरपा से सिद्धियों को प्राप्त करते हैं नौ में की दिन माता सिद्धी इद्धात्री के उपासना अगर आप करते हैं तो न Wahrात्री के नौ दिनों का फल व्यवल को सुएम ही प्राप्त हो जाता है लेकिन पुजा उपासना कैसे करेंगे माता की चलर बताते हैं हम अगर सुभा सुभा हो नई सामके समय भी कर सकते हैं करें क्यें क्या अस्नान वेक से अरपित करें इस तरह से नौ बार करें एक ही पूस्प को और इसके बाद माता कोुना तरह के खाने पीने की चीजें पर पिट कि इस फल भी हो सकते हैं और पकवान भी हो सकते हैं पिर आपको एक मंत्र जपना है और और वो मंत्र है ओम निंग दुर्गाय नमः ओम निंग दुर्गाय नमः इस मंत्र का कम से कम 108 बर जब करें या फिर आपकी इच्छा ज्यादा भी कर सकते हैं अब यह जो आपने मां को कमल का पुस पर पित किया है लाल वस्तर में अच्छे से लपेट कर अगली नवरात्री संभाल कर अपने पास रखें पुजास्थान पे अपने गर में और वस्तर पीत को मा को और इस पित किया है पहले निरधन को भोजन कराईए या जिक क्रूफ और पूजा की समाःति करें या परसाथ ग्रहन करना है आपको और फिर अब हम आपको एक दूसरा उपाय बताते ह सभी परिसानिया दे रहे हैं गोर से गोर दरिर्ता भी इस उपाय को करने से समाप्थ हो जाएगी करेंगे क्या नौ गुरहों को ठीक करने के लिए नौ मी के दिन मा के सामने एक घी का चौ मुखी दिया जलाईए संभभ हो तो कमल के फूल अरपित करें और या फिर अगर कमल का पुस्प नहीं है तो लाल गुढ़ल के पुस्प लाल गुला भी अरपित करें अब मा को आपको भोग लगाना है भोग कैसे लगाएंगे सबसे पहले तुमा को थोरे से मिस्री अरपित करें इसके बाद गुड़ अरपित करें फिर हरी सौप अरपित करें उसके बाद आप केला अरपित करें और जब भी केला अरपित कीजिएगा जोड़ा की संख्या में कीजिएगा फिर दही अरपित करें घी अरपित करें और अंत मे ग्रोहों की सांती के लिए प्राथना करें आपको 100% लाब होगा और जीवन की समस्त परिसानियों का अंत्वी होगा तो ये उपाय आप जरूर करें और आपके जीवन में चमतकार कितना हुआ ये हमें जरूर बताएं मा की किर्पा सपर होती है आपर होगी आस ना छोड़े लुगा नौमी है यानि मा सिद्धी ढात्री की पुजा होगी और नौमी के दिन समस्त मनों कामनाओं की पुर्ति के लिए आप मा दूरूर बाट को कमल का पुष्प जरूर अर्पित कीजिएगा एक ही सही अगर नहीं ह कमल का पुस्प तो दोनों हाथों को अंजुरी बनाएं जोड़ कर और आंखें बंद करें ध्यान करें कि आपके हाथों में कमल का पुस्प है इसे मांसिक पूजा कहते हैं और मा को अरपित कर दें आँखें बंद करके ही यकीन मानिए हकीकत वाले कमल के पुस्प से जादा फल इस मानसिक पुस्प से मिलेगी क्योंकि यहां पर सिर्फ आप ड्यूटी पुरा नहीं कर रहे हैं फूल चरहा कर भगवान को बलकि यहां आप मन से अरप करते हैं यह तो आपको पता ही है गरहों की चाल से हमारा जीवन कैसा चलेगा यह तै होता है और नौ गरह अगर ठीक ठाक पोजीशन में आ जाएं जीवन में जो गरह गरवर हैं वो भी ठीक हो जाएं तो कितना अच्छा हो आईए हम उसके लिए आपको एक उपाय आप घर में मंदिर में कहीं भी कर सकते हैं ध्यान से सुनिएगा चौ मुखा दिया जलाईए घी का अगर एक मुखा ही दिया है आपके पास तो कोई बात नहीं चारों कोना में एक एक बाती लगाईए और घी डालकर दिया जला लें अब संभव हो तो कमल के पुस्प और प हईस तो अब अब आपको यहां पर भ् attacheा लगाने हैं भोट तो यहां पर बहुत तरह की चीज का भोग लगएका लेकिन बहुत च्छुटी हाप एक्षप घर में होगी सबसे पहले चीज है आप मां को सबसे पहले मिसरी का भोग लगाई इसके बाद मतलब एक ही थाली रखिए उसमें मां को मिस्री दे के अर्पित कीजिए अब फिर गुड उसमें थोरा सा उसी थाली में दे अब हरी सौंप उस थाली में दे अब केला दे केला जोडा में दीजिएगा बे जोडा केला यानि 5-7-11 ऐसे मत चढ़ाई जब फिख रहिए दो चार छे याट ठीक है अब इसके बाद थोड़ा सा दही अर्पित करें अब थोड़ा घी और अंत में पान का पत्ता अर्पित करें आप जोड कर माता रानी से प्राथना करें कि मां तमाम जो बुरे घरह जीवन को उतल्थल किये हैं प्लीज उन्हें सांथ करें और हमारे जीवन में खुसियों आने दें आप प्रार्थना करें आपको 100% लाब होगा सिर्फ एक पर उपाय करें और फिर हमें कमेंट कीजेगा आपका जीवन में बदलाओ आया ही नहीं लेकिन यार रखिए फिर से हम कह दें आपको क्या क्या अरपित करना है सबसे पहल परसेंट नहीं 200% आपको इसके बेनिफिट मिलेंगे हर हर महादेव जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से सेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव चरू लिखें